नमस्कार, निशा मधुलिका डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम मटर आलू की सब्ज़ी बनाएँगे। सभी को बहुत पसंद आती है। घर में हम इसे अक्सर बनाते ही रहते हैं। बड़ी आसानी से और बहुत जल्दी बन जाती है। तो आइए मटर आलू की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम टमाटर का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। दो टमाटर हैं, दो हरे मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। इन्हें हम पीस लेंगे। तो ये हमने पहले से पीस करके रख लिए हैं, वो हम हटा देते हैं, ये ले लेते हैं। पैन गरम कर लेते हैं। पैन गरम हो गया है। पैन में हम दो टेबल स्पून तेल डाल देंगे। तेल को गरम होने देते हैं। आधा छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, एक पिंच हींग और गैस को थोड़ा सा धीमा कर देते हैं ताकि हमारे मसाले जल्दी से जले ना। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और अब हम डालेंगे टमाटर, हरी मिर्च, अदरक का पेस्ट। एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, डाल देते हैं। और अगर आपको तीखी सब्ज़ी खानी हो तो मिर्ची थोड़ी सी ज़्यादा डाल सकते हैं। और बहुत ही हल्की मिर्च खाना पसंद करते हैं तो हमने सब्ज़ी में हरी मिर्च डाली है, अदरक डाला है, उससे भी अच्छा तीखापन आ जाता है। मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले से तेल अलग ना होने लगे। तो हम मसाले को भून लेते हैं। मसाले से तेल अलग हो रहा है, हम मसाले में मटर के दाने डाल देंगे। हमने एक कप छिले हुए मटर के दाने लिए हैं और इसको मिक्स कर देते हैं। इसको हम ढक देते हैं और ढक कर के धीमी आँच पर मटर को दो तीन मिनट पकने देते हैं। जब तक हमारे इधर मटर के दाने पक रहे हैं, तब तक हम आलू को छीलकर तैयार कर लेते हैं। हमने ये चार पहले से उबाले हुए आलू लिए हैं और इन्हें हम छील लेते हैं। और तीन मिनट हो गए हैं, मटर को चेक कर लेते हैं। मटर को दबा करके देख लेते हैं थोड़ा। मटर दब रही है, मटर नरम हो गई है। अब हम इसमें आलू डालेंगे। तो आलू को हम रफली इस तरीके से तोड़ करके डाल देंगे। मिक्स कर देते हैं और गैस थोड़ी सी तेज कर लेंगे। एक दो मिनट इसी तरीके से चलाते हुए हम मटर आलू को साथ साथ भून लेते हैं। तो अगर हमें मटर आलू की सूखी सब्ज़ी बनानी है तो हम इसी समय नमक और गरम मसाला डाल करके और थोड़ा हरा धनिया डाल करके मिक्स करेंगे। एक दो मिनट सब्ज़ी को पकने देंगे, हमारी सूखी मटर आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन हम अभी तरी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं। हम सब्ज़ी में पानी डाल देते हैं। तो सब्ज़ी को हम जितना पतला या जितना गाढ़ा रखना चाहते हैं, अपनी पसंद के अनुसार बनाएँ। थोड़ी पतली पसंद है, ज़्यादा पानी डालेंगे और थोड़ा सा गाढ़ी सब्ज़ी रखनी है, लटपट सब्ज़ी रखनी है तो थोड़ा कम पानी डालेंगे। हमने सब्ज़ी में एक कप पानी डाला है, थोड़ी सी गाढ़ी सब्ज़ी बन करके तैयार होगी। ये हमने एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक लिया है, या स्वादानुसार नमक ले लेंगे। और एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला है, वो भी डाल देते हैं। और थोड़ा सा एक टेबल स्पून धनिया डाल देते हैं, बारीक कटा हुआ। मिक्स कर देते हैं और सब्ज़ी को थोड़ा तीन चार मिनट पकने देते हैं। ढक देते हैं। हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। सब्ज़ी को हम प्याले में निकाल लेते हैं। मटर आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार है, बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी है। थोड़ा सा हरा धनिया डालकर हम सब्ज़ी की गार्निश कर देते हैं। और सब्ज़ी को और ज़्यादा स्वादिष्ट बनाना है तो हम इसमें एक छोटी चम्मच घी डाल देंगे। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्ज़ी लगती है। मटर आलू की सब्ज़ी को चपाती, पराठे, पूरी और चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। और इतनी सब्ज़ी परिवार के तीन चार सदस्यों के लिए पर्याप्त है। तो आप मटर आलू की सब्ज़ी बनाइए, खाइए और अपने अनुभव निशा मधुलिका डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।